हलो फ्रेंज, वेल्कम बैक टो मैं चैनल, तो आज मैं लेके आए हूँ वेज़ेवल विद चीज मैगी, जो कि बच्चे को बहुत ही पसंद आएगी, और इसमें धेर सारे वेज़ेज हैं, तो आप भी बना के बच्चे लोग को खिला सकते हैं, तो चलिए जानते हैं उसके ल मैसाला, तो चलिए बनाते हैं, यहां मैंने कडाई में ओयल डाल दिया है, अब हम इसमें ये चॉप्ट अनेयम डाल देंगे, और हल्का मिला देंगे इसे, और आप हम इसमें बीम्स डाल देंगे, गाजर, नपर, इस तब को हम बंढ लेंगे अप्टे से, तो सब्जिया हमारी ये आदी पस छिपनी है, तो हम इसमें पानी याड करेंगे, और अब हम इसमें ये मैगी नसाला डाल देंगे, मैगी नसाला, फिर इसमें हम सॉस अड़ कर देंगे, चिली फ्लेक्स, अगर बच्चे खा रहे हैं तो आप इसे अवाइड करें, और इन सब को हम अच्चे से मिला देंगे, और अब हम इसमें ये मैगी डाल देंगे, और मैगी कच्चे से मिला देंगे, और इसमें हम चीज आठ कर देंगे, और चीज आठ करने के बाद इसे हम मिला के कवर कर देंगे, तो इसे हम कवर कर देते हैं, और बीच बीच में देख लेंगे मैगी पकी है या नहीं, तो चलिए देख लेते हैं मैगी हमारी पकी है या नहीं, आप देख सकते हैं मैगी हमारी अच्छे से पक चुकी है, तो बीच में इस तरीके से चलाते हैं और आपको जितना भी ठिकने से यह आप उतना ही रखें तो चलिए अब हम मैगी को निकाल लेते हैं तो हमारे मैगी रेड़ी है बिल्कुल खानी के लिए आपने देखा कि कितनी आसानी से घर पे ही इतनी हल्दी मैगी बना सकते हैं आप चाहे तो इसमें और भी वेज़ेज एड़ कर सकते हैं जिससे यह और भी हल्दी बन जाए एक पर आप मेरे तरीके से बना कि बच्चे को खिलाईएगा अच्छे को जरूर पसंद आएगा अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा लाइक करिएगा शेयर करिएगा और मैं इसी तरीके से हल्दी रेसिपी और टेस्टी रेसिपी लाते रहूंगी वीडियो को देखनी के लिए थाइंक यू